पर गाव चलो अभ्यान की शुरुआत अब होने जा रही है और इसके लिए जिम्यदारी भी लगभग तै हो चुकी है मुख्यमंत्री समेट मंत्रू की जिम्यदारी तै की गई है पतादें की मुख्यमंत्री समेट मंत्रू की जिम्यदारी तै की गई है से ग्यारा परवरी तक बूठ सर पर 24 घंटे नेता बिताने वाले हैं लोकसबाद चुनाव को देखते हुए ये निना लिया गया है मुख्यमंत्री पुश्का सिंग धामी लोहा घाट के कम लेधी गाओं में जाएंगे और यहां पर भी गाओं चुलो अभ्यान में शामिल हो में डोजार चुबिस में आप जानते हैं इसी साल लोकसबाद का चुनाव है उससे पहले उत्तराखंड सरकार की जमेदार तो यह ही कि लोगों के लिए विकास की काम करवाए जाए लेकिन बीजेपी सरकार की बात करें यानि कि मुख्यमंत्री फुश्कर सिंग धामी की वि जदा एहम है लोगों से सीधा समवाद स्थापित होगा और साथी ग्रामिण आंचल के लोगों से सरकार सीधे भी जुड़ जाएगी जिससे कि उनकी समस्याएं वो पटा लगेगी और फीड़ विसरकार ले पाएगी कि आखिरकार ग्रामिण इलाकों में सरकार के कामकाज क का फीड़ भैक धरातल पर क्या दिखाई दे रहा है गाउंचल अभ्यान ये क्या है जादा जानकारी देने के लिए और जो अलगलग कारिकम बनाए हैं सरकार ने उस पर भी बाच्चित करने के लिए हमारे साथ जुड़ चुके हैं सीधे हमारे समवादाता नासर खुसें देरादुन से नासर सबसे पहले तो इस अभ्यान के बारे में थोड़ा सा जिकर कीजिए और बताईए दर्शकों को इसके परिभाशा ये कारिकम क्या है दूसरा सवाद क्या इसे चुनावी दोरे से भी जोड़ कर देखा जा सकता है सरकार के देखे कमर बिलकुल अब बीजेपी चुनाव को देखते हुए पहुस सारे कारिकरम कर रही है और इन कारिकरम की जो प्रोग्राम है वो तैय हो गए हैं और कब कब क्या क्या कारिकरम होने हैं तमाम अब जो कारिकरता है जिन लोग की जूटिस इन कारिकरम में लगाए गए उनको बता दिया गया है जो गाउं चलो कालिक्रम हैं गाउं चलो अभियान है इसको ले करके इसलिए भी बहुत जरूरी हो जाता है क्योंकि बीजेबी सरकार ने पिछले पांच सालों में क्या किया अजब से बीजेबी की उत्राखन सरकार में उत्राखन दुबारा सरकार बन चुनाव नजदीक है ऐसे में जनता को कितना लाब मिल रहा है और उस लाब का की की वज़े से वो पार्टी से किस तरीके से जुड रहे हैं तमाम चुछों को जानने के लिए भी स्कालिक्राम का आज़िन क्या जा रहा है क्योंकि बहुत सारी यसी युज़नाय जिनका लाब मिल रहा है और उन लाब हरती हो किस तरीके से ये तमाम युज़नाय पहुंच रही है या नहीं पहुंच रही है इसके लिए तमाम पार्टी के पदारीकारियों की जिम्मधारी लगाई है खुद मुट्यमंतरी और जो पार्टी के पर्देश अध्यक से वो खुद 24 गंटे गाउं में जाकर 24 गंटा बिताने का मकस्द यही है देख तो सरकार की जो काम काज कर रही है वो जनता तक उसका लाप पहुंच रहा है गाउं इस तरह तक उसका लाप पहुंच रहा है या नहीं पहुंच रहा है और दिसरी चीज जो योजनाय हैं उन योजनायों के बारे की जानकरी तमाम लोगों को है या नहीं है इन तमाम जो को जानने के लिए और साथी साथ उनकी जो समस्या हैं उनको जानने के लिए खुद पार्टे के पजादिकारी और खुद मुक्यमंद्री उसका सिंधामी गाउं में जाएंगे और 24 गंटा का वक्त वहां उस गाउं में गुजारेंगे तो ये एक अच्छा कारिक्रम है इस